जिला प्रशासन की बाड से निपटने की तायारी पूरी हुई जिसके संबंध में जिलाधिकारी प्रिश्णा करोडेश ने बताया कि जनपत के सभी बंधों को मई माह में ही ठीक करवा लिया गया है लेकिन बाड को देखते हुए संबेदन शील छेत्रों का भ्रमड किया जाएगा जो की 35 हैं इसके अलावा कुछ 30 संबेदन शील हैं जिन से जुड़े बंधों को ठीक करवाया गया है उन्होंने बताया कि नगर निगम से जुड़े सभी नालों की सफाई करवाई जा रही है जो PWD के रोड हैं जिसमें पिछले साल लीकेज हो रहा था उसको ठीक करवा दिया गया है और गाउं में बाड से निपटने के लिए 279 की विवस्था की गई है और जिन गाउं में ब पूरकपुर न्यूस से बात करते हुए जला अधिकारी कृष्णा करुडेश ने कहा है हमारे जनपग में जितने भी बंदे हैं इसको चेक करा लिए हैं माम मैं में ही सभी की चेकिंग इसमाम दुबारा ड्राइब चलाएंगे जितने संवेधन चील पॉइंट से आरूं प अगर उसमें कहीं किसी प्रकार का इस्यूस है तो उसको चेक करा हैं पाकी सहर में नाली नगर पाली का ये नगर पंचायत और नगर निंगम के दितने भी वाड्स के नाले हैं उसकी सफाई कराए जा रही है और यो टी डबलुडी के रोड्स हैं जिसको उसमाता लास्ट य प्रकार के इसे दो देने नियुक्त आपने जनपत में जोसो सत्तर के आज पास नाव जो सही अवस्ता में इसको इडिटिफाइ कार गिया है इसके आज पास जो बाहरात के इंद्रवादनी वो भी जगा चेनित हो गए जैसे एक लेवल पे जैतावनी लेवल पे आया तो उ आज पास जो रहात सामगरी के टेंडर्स भी फाइंडर्स हो गए इसने भी जो रहात यूनिट्स हैं जैसे इस्टी अलेफें डिया सुपसरी बात हो गी और 12 बजे संबत में कमिशनर साब किया बैठक भी रखाएगी है जो थोड़े-मोडे पीच के बॉटर ने इसको भी झाल